पानी नहीं है कि दौरान अगर आपको ट्वाइलिट लग जाती है वाश्रूम लग जाता है तो ट्रेन में बात्रूम होने के बावजूद आप नहीं जा पाते क्यूं रीजन बताते हैं इधर आईए क्योंकि ट्रेन का बात्रूम बहुत ही गंदा होता है पहले आप यहां की गंदगी करें आप लोग का आप लोग जांपर आप-चक लिजसे अब आप यही मुझे बताईये कि देली सेते Lawrence episodes कर आ रहे हैं इतना लंब़ा सफर लोग बिना ट्वालेट की एंधि round eight और बैठे मा एक जला आई ये रह दिखादे ये ये लाइन दिखाते हैं ये देखे ट्वालेट यहां इतना स्वेल आता हैई इतना स््मेल इतना स्मेल कि शायद बिमारी हो जाए अगर कोई ट्वालेट यहां का यूज करे तो हम भी पांच घंटे की जड़नी हो करके आ रहे हैं और ट्वालेट को रोकना परता है जबकि रोकनी की चीज नहीं है भाईया लोग हैं बात करते हैं भाईया कहां से आ रहे हैं आप लोग एक्जाम करते हैं जो ट्रेन होता है उसका ट्वालेट के बारे में क्या कहना है क्यों इतना साफ सफाई नहीं कर बाता है बहुत गंदा होता यहां का ट्वालेट प्रशासन साफ सफाई नहीं करवागे लेकिन महिलाओं के लिए बड़ी समस्या बहुत बढ़ी समस्या बहुत बीमार भी होते हैं इसी के वजय से रोग तो बहुत बिमारी आप तो बीमारी है तो यूज ट्रेन का ट्वालेट है बिना साफ सफाई करके रखता है यूज करने से करने की बात यही कारण से करती है कि जो सरकारी करम चारी होते हैं वो सही से काम नहीं करते हैं इसलिए इसे नीजी करन कर दिया जाए प्राइवेट के हाथों सौप दिया जाए ताकि यह सब जो व्यवस्था है साप सफाई है वो बढ़िया हो सके देखिए यहां से लोग आ रहे हैं खुश सोचिए इतनी लंबी जर्णी इतना लंबा सफर क्या भाईया पानी नहीं है यहां के लोग कह रहे हैं गोरकफुर से आ रहा हूं किसी भी सुचाले में पानी है यह नहीं बीना पानी कि किसी को अगर टौलेट जाना हो तो वह पॉसिबल है बिल्कुल नहीं कि मैं दो चक्कर गया हूं चेकर कि मैं इसे आपस आगिया हूं पानी है यह सबसे पहले बेसिंग बहुत सदा गंदा चूना नहीं चाहिए लेकिन अब आपको दिखाना पड़ेगा देखिए इसमें पानी नहीं चल रहा अंदर का जो बेसिंग है यह देख लीजे यह पू यह बिमारियों का घर है तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है जर्नी के दौरान सफर के दौरान ट्रेन में तो आप अपना जो एक्सपीरियंस है हमारे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि इस पर कुछ एक्शन लिया जाए नमस्कार